12 दिसंबर 1968 बिहार के सुपौल में एक मास्टर जी के घर में, जो स्कूल टीचर थे, उनके घर में एक बच्चे का जन्म हुआ, नाम रखा गया शाहनवाज। मास्टर जी का लड़का राजनीति में कैसे आ गया?
नहीं देखिए, मैं एक बहुत सूफ़ी सैयद घराने में पैदा हुआ हूँ और हमारे लोग, हमारे यहाँ पढ़ाई लिखाई थी। मेरे अब्बा टीचर थे सैयद नासिर हुसैन साहब, और उन्होंने हमें पढ़ाया लिखाया। लेकिन मैं शुरू से मेरा इंटरेस्ट था कि कुछ बदलाव करना चाहिए, तो मैं सियासत में आ गया। मैं फिर मुजफ्फरपुर पढ़ने गया, फिर दिल्ली आया। यहाँ मेरी मुलाकात आरिफ बेग साहब से हो गई और मैं भी वही सोचता था जो भारतीय जनता पार्टी के बारे में आम Muslim नौजवान सोचते थे उस वक्त। अब तो काफ़ी बदलाव हुआ है। और मैंने उनकी सोहबत में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिया। फिर उमा भारती युवा मोर्चा की अध्यक्ष बनी। हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं आज नड्डा जी, वो युवा मोर्चा के अध्यक्ष बने। उन्होंने मुझे अपनी टीम में लिया और तब से मैं काम कर रहा हूँ, क्योंकि राजनीति से बड़ा सेवा का माध्यम क्या हो सकता है। लोगों की तकदीर तस्वीर बदलनी है तो अगर अच्छा नेता हो तो नीति भी अच्छी होगी और चीज़ें भी बदलेगी। तो मैं देखता था कि मैं शुरू से इस बात के ख़िलाफ़ था कि इस देश का बंटवारा धर्म के नाम पे हो गया, अब इस देश को किसी भी तरह बंटने नहीं देना है, मतलब किसी तरह का बंटवारा ना हो। तो मैं काम करने लगा।
ये नाइन्टीज़ जिस वक्त आप पॉलिटिक्स में आए और जो पार्टी आपने चुनी वो एक तरह से बड़ा मुश्किल फैसला रहा होगा, क्योंकि नाइन्टीज़ के में देखते हैं हम कि मंदिर का मूवमेंट चला, बाबरी का केस हुआ और फिर आपने बीजेपी चुनी, जो मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि मुस्लिमों के लिए उस दौर में एक अछूत सी पार्टी रही।
हाँ, बहुत मुश्किल था। भारतीय जनता पार्टी में मैं 1986 में आ गया और उसके बाद काम करता रहा। बड़े ताने भी सुनने पड़ते थे। जब कहीं जाता था तो कहते थे मास्टर साहब का लड़का है, देखिए बीजेपी में चला गया। तो काम करना आसान नहीं था। तब तो हम आ, काम करते रहते थे और लोगों के सवाल बहुत होते थे।
तो परिवार के ताने, मतलब परिवार को उस तरह के ताने मिलते थे या थोड़ा सा सोशल बाइकआउट आपके परिवार बीजेपी?
सोशल बाइकआउट तो नहीं हुआ, लेकिन थोड़े ताने मिलते थे और उस तानों को सहकर हम लोग भारतीय जनता पार्टी, वो कहते हैं ना चढ़दी कला में पार्टी बहुत आगे है, तब पार्टी में नहीं आए। पार्टी में तब आए जब गिने चुने लोग होते थे। और उसमें जब युवा मोर्चा में नड्डा जी ने हमें अपनी टीम में लिया, उसके बाद हम काम करते रहे। फिर उमा भारती जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हो गई। मेरा उनसे परिचय नहीं था, तो मुझे लगता था कि शायद अब पारी यहीं ख़त्म हो गई। लेकिन जब उनसे मिला तो उनका तो व्यवहार इतना अच्छा था और उन्होंने कहा कि नहीं, कुछ युवा मुस्लिम्स को आना चाहिए। तो मैंने पूरे देश में बड़े बड़े सम्मेलन किए, युवा Muslim सम्मेलन, और हमने उसमें बीजेपी युवा मोर्चा के बैनर से किए। उसमें सब लोग मदद करते थे और हमने बड़ी तादाद में लोगों को जोड़ने का काम किया। आसान काम नहीं है, लेकिन उस काम को, मुश्किल काम को भी किया।
आ, फिर आते हैं हम उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब आपने किशनगंज से बीजेपी की टिकट मिली, आपने चुनाव लड़ा। आ, उस वक्त मेरे ख्याल से आप अट्ठाईस या उनतीस साल के रहे होंगे और आपके सामने थे उस वक्त के आरजेडी के कद्दावर नेता मोहम्मद तस्लीमुद्दीन। तो ये टिकट बीजेपी ने एक तरह से इस तरह दिया था कि यहाँ तो हमें जीत की उम्मीद ही नहीं है, चलिए इन्हें टिकट दे देते हैं, या फिर आपका वो एक दबदबा था कि उम्मीद थी बीजेपी को कि जी आप?
नहीं, कभी नहीं, मैंने पार्टी से टिकट मांगा भी नहीं था साहब। मेरे पास पीपी नंबर था। जब युवा मुस्लिम सम्मेलन हुआ चार दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को, तो अटल बिहारी वाजपेयी जी उसमें आए। तालकटोरा इंडोर स्टेडियम में था। उमा जी को लगता था कि ये भीड़ नहीं आ पाएगी। तालकटोरा में छः सात हज़ार लोग जमा हमने किए और हमने कहा कि इस सम्मेलन के अंदर अटल जी, आडवाणी जी सब आए। उसी दिन लोकसभा भंग हो गई और प्रमोद जी मेरे से कह रहे थे, प्रमोद महाजन जी, कि कहाँ से इतने लोग आएंगे, आपने इतना बड़ा सम्मेलन कर लिया, अटल जी को भी बुला लिया, कैसे होगा?
जी।
मैंने कहा आप यकीन कीजिए होगा, और हुआ। और उस दिन अटल जी बहुत प्रभावित हुए और अटल जी ने उमा जी को, मुझे पहले तो हम लोगों को मौका अटल जी के सामने बोलने का, युवा मोर्चा के कार्यकर्ता थे, मिलता ही नहीं था। तो उस दिन अटल जी ने पहली बार संचालन कर रहा था, संचालन में ही मैंने लिबर्टी ले ली और मैंने तकरीर कर दी। और उसके बाद अटल जी बहुत प्रभावित हुए। उमा जी, ये संतानवे में, तो उन्होंने उमा जी को कहा कि इसको भाई ये तो बड़ा अच्छा बोलता है, इसको चुनाव लड़ाओ पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में आएगा तो बहुत अच्छा रहेगा।
ये कौन से साल की बात है? सतानवे की बात। वो प्रतिभा दिख गई बड़े नेताओं की।
फिर उमा जी ने मुझे पूछा तू कहाँ से चुनाव लड़ेगा? मैंने कहा दीदी चुनाव, हमने कहा जो सबसे मुश्किल सीट है दे दो।
हम्म
तो वो किशनगंज के बारे में मैंने सोचा कि सैयद शहाबुद्दीन लड़ेंगे, सैयद शहाबुद्दीन बड़े नेता थे उस वक्त मुस्लिम समाज में, तो मैंने कहा सैयद शहाबुद्दीन वर्सेस सैयद शाहनवाज हो जाएगा।
हम्म
और वो सीट ऐसी थी जो कभी हमने जीती भी नहीं थी। तो एक बैग उमा जी का फ़ोन आया, शाहनवाज तेरा टिकट हो गया, तुझे चुनाव लड़ना। मैंने कहा दीदी मैं तो मजाक में कह रहा था, मैं कहाँ से लड़ूंगा चुनाव। फिर मैं आया और पहले लिस्ट में ही मेरा नाम आया। उसी साल नकवी साहब को भी टिकट मिला और मैं किशनगंज गया तो वहाँ बड़ी मुश्किल थी। वहाँ तो एक मैं पतला दुबला था और सब लोग चलते थे तो लोग कौन उम्मीदवार है, तो मैंने सबको कहा भाई तुम सब पैंट शर्ट में आना, मैं चलूँगा कुर्ते पैजामे में, ताकि कोई ये लगे कि ये शाहनवाज यही है। मुझे कोई ज़्यादा जानते नहीं थे लोग। और जब मैंने तकरीर किया तब लोगों ने जाना। और उसके बाद जब मैं लड़ा तो नॉमिनेशन करके मैं ट्रेन में बैठा। तस्लीमुद्दीन साहब की बड़ी दहशत थी उस ज़माने में। तो मेरा एक गार्ड था फतेह बहादुर मिश्रा, वो कहने लगा सर तस्लीमुद्दीन बैठे हैं इस गाड़ी में। तो हमने क्या क्या करें, कूद जाएं, तस्लीमुद्दीन बैठे हैं। तो मैं गया, मैंने देखा वो बैठे थे। मैंने कहा चचा अस्सलाम वालेकुम। तो उन्होंने कहा वालेकुम सलाम। मैंने कहा मैं शाहनवाज हूँ तो उनका अच्छा आप शाहनवाज हैं, बैठिए मैं बाथरूम से आता हूँ। तो वो बाथरूम गए, फिर आए, वो बैठे तो लुंगी में और गंजी में, और फिर कहने लगे अरे आप लड़ने आ गए, सब कह रहा था कि तस्लीमुद्दीन कोई बच्चा को टिकट दिला के लाया है। मैंने कहा चचा ये भारतीय जनता पार्टी में कोई किसी को टिकट नहीं दिला सकता, यहाँ तो बीजेपी टिकट देती है, तो मैं आ गया हूँ, आपसे लड़ूंगा। बोले लड़िए लड़िए। उन्होंने मुझे एकदम अंडर एस्टिमेट किया, और ठीक है वो मेरे से उम्र में बड़े थे। फिर मैं वहाँ चुनाव लड़ने लगा। जब चुनाव लड़ा तो आ, मेरी पार्टी ने भी गंभीरता से मुझे नहीं लिया, वो डी कैटेगरी की सीट पार्टी ने कही और कोई प्रचार में नहीं आया। सुशील मोदी जी आए थे बस एक सभा के लिए, और पार्टी ने उसको डी कैटेगरी में रखा। लेकिन बाद में जब रिजल्ट आया तो पार्टी चौंक गई। मैं सिर्फ छः हज़ार वोट से, वो भी बेईमानी से आ रहा, लालू जी का राज था। फिर मैंने तेरह महीने कोई कमेटी नहीं देखी, कुछ नहीं देखा, दिल्ली नहीं देखा, मैं वहीं लगा रहा। और फिर निन्यानवे में लोकसभा भंग हो गई और मैं चुनाव लड़ा। बड़ा मुश्किल चुनाव था। किशनगंज में इसरारुल हक साहब लड़ रहे थे और तस्लीमुद्दीन साहब, एक मुन्ना मुश्ताक थे, चारों उम्मीदवार मुसलमान ही थे। और लोगों ने मुझे वोट दिया, वहाँ के हिंदू समाज ने भी मुझे बहुत प्यार किया और उन्होंने बहुत साथ दिया वहाँ, क्योंकि मुस्लिम में तो बैठने भी नहीं देते थे, सलाम करो तो जवाब नहीं देते थे, जैसे लगता था कि पता नहीं मैं बीजेपी में चला गया क्या हो गया। और जब मैं अंठानवे में भी हार गया था तो शत्रुघ्न सिन्हा जी के घर पे मुझे अटल जी मिले थे, मुझे तो जानते ही थे, और तो अटल जी ने कहा अरे बड़े कम वोट से रह गए। तो दूसरे चुनाव में पार्टी ने गंभीरता से लिया और उस वक्त प्रचार करने के लिए प्रमोद महाजन आए। तब भी मेरी सीट जो है छः हज़ार से आ, कम वोट से हारने के बाद भी पार्टी ने उसको अपग्रेड करके कोई एक कैटेगरी नहीं किया था। उनको लगता था भाई चलो अगले में मुश्किल ही है, लेकिन प्रमोद महाजन जी आए ठाकुरगंज में और मैंने कहा पार्टी तो थोड़ा मदद करे तो मैं जीत जाऊंगा। फिर उन्होंने बहुत मदद की मेरी और उन्होंने भाषण दिया कि मैं पीएम हूँ, प्रधानमंत्री हूँ, पीएम नहीं हूँ, P for Pramod, M for Mahajan. तो अगर आप शाहनवाज को जिताएंगे तो मैं लाल बत्ती लगा के इसको भेजूंगा। और यही हुआ कि जब मैं चुनाव जीता तो किसी को यकीन नहीं हो। यहाँ से जब भी फ़ोन करें तो लोग कहें सही में जीत गए क्या, सही में जीत गए क्या। और बड़ा दहशत था। मुझे डीएमएसपी बीच में बैठा के ले गए, एक घर में रखा। हमारे वहाँ जो पार्टी के एक नेता थे उनके घर में मैं रहा, गोविंद बिहानी जी के यहाँ। और वो लोहे की गेट वेट को बंद करके, और लगा कि पता नहीं क्या हो जाएगा, और किसी को यकीन नहीं हो रहा था। किशनगंज जहाँ सत्तर फीसदी आबादी मुस्लिम, वहाँ से बीजेपी जीत रही है। तो मैं आया यहाँ जब दिल्ली आया, कैलाशपति मिश्रा जी मेरे बहुत गार्जियन की तरह थे, बहुत प्यार करते थे, बेटे की तरह मानते थे। उन्होंने कहा कहीं नहीं जाना, किसी से नहीं मिलना, घर रहो। तो मैं गया तो उन्होंने इशारा किया, एक कपड़ा उपड़ा है सिला लेना जरा अच्छा सा। मैंने कहा क्यों सर, हम तो चुनाव जीत गए। तो मैं गया एक टेलर के यहाँ, दिल्ली के लोग ले गए कि साहब एक इनके लिए ये कुछ हो सकते हैं। मैंने कहा यार पहली बार तो मैं जीता हूँ, अट्ठाईस उनतीस साल उम्र है, कहाँ कुछ होऊंगा। तो दीवान साहब के यहाँ गया तो उसने कहा एक शेरवानी हम सी रहे हैं उमर अब्दुल्ला साहब की, और वो मंत्री बनने वाले हैं। तो मेरा जो लड़का था युवा मोर्चा का, वो कहने लगा कि हमारे शाहनवाज साहब भी बन सकते हैं।
अच्छा, माप आपका लिया गया था। हाँ।
तो उसने कहा जी जैकेट क्या एक शेरवानी कर दो। और मेरी तो लव मैरिज हुई थी, तो कोई शेरवानी, कोई ढोल बाजा या कोई बारात हुआ नहीं था, तो इसलिए वो शेरवानी सीधी उसने, शेरवानी आ गई घर, वो चौबीस घंटे में सीधी। मैंने जाके साउथ एक्स में एक शेरवानी पे चप्पल कैसा पहनते हैं जूता, वो भी लिया, और कोई फ़ोन ही नहीं आया। बारह दस बज गए।
अच्छा, आपको ये आभास हो गया था कि बर्थ मिल सकता है मंत्रिमंडल में,
नहीं, वो हमारे लोग कह रहे थे, मैं बहुत नहीं, लेकिन हमारे दोस्तों ने ज़बरदस्ती शेरवानी सिलवा दी, और मैंने कभी ज़िंदगी में पहनी भी नहीं थी।
तो ये दोस्तों में कौन उस दौर दौर के?
तो वो छोटे छोटे दोस्त थे मेरे उस टाइम, मैं उतना बड़ा आदमी थोड़ी था जो मेरे बड़े बड़े लोग दोस्त होंगे।
अच्छा, आपको उस वक्त के प्रधानमंत्री से या एल के आडवाणी साहब से उस तरह से कोई इस तरह का संकेत नहीं?
तो नहीं नहीं कुछ नहीं, वही कैलाश जी ने सिर्फ कहा था। तो फिर हमें वो उन्होंने रात, फिर हुकुमदेव यादव जी का फ़ोन आया, शाहनवाज तुझे कोई फ़ोन आया? मैंने कहा नहीं, मुझे क्यों आएगा? तो बोले अरे तुझे भी कुछ बनाएंगे। और मैं बीजेपी से इकलौता मुस्लिम जीत के गया था, तो लोगों को लगता था, मुझे कोई ऐसी उम्मीद नहीं थी ना, मैंने कहीं कहा था। फिर उसके बाद आने लगी वहाँ से हमें जो है थोड़ी ठंड बढ़ती जा रही है, थोड़ा ये लगा लूँ मैं।
मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैंने आपको इनको यहाँ बिठाया है बर्फ़ के बीच में क्योंकि बैकग्राउंड मैं मिस नहीं करना चाहता था।
हाँ नहीं नहीं, ये ये मैंने, हाँ ये मैंने ये मैंने जी जी मैं इसको लगा लिया।
आप बिल्कुल, आप
हाँ और
सेहत से बढ़कर कुछ नहीं है।
जी जी, तो मैंने वो उस वक्त हुकुमदेव जी ने कहा कि रुको पूछते हैं। तो उन्होंने पीएमओ में ऐसे फ़ोन किया कि शाहनवाज का भी नाम है। बोले नाम है साहब, उनका नंबर ही नहीं मिल रहा है। तो हुकुमदेव जी ने मेरा नंबर दिया।
अच्छा, उस वक्त तो फ़ोन भी नहीं होता, मोबाइल नहीं होता था, ये लैंडलाइन।
फ़ोन, एक फ़ोन मेरा तब लग गया था थोड़ा सा, मैं एक साधारण कार्यकर्ता से एक फ़ोन वाला कार्यकर्ता हो गया था।
हाँ,
और उसके बाद मेरा फ़ोन फ़ोन आया कि प्रधानमंत्री जी बात करना चाहते थे, लेकिन अब सो गए, आपको मुबारक हो सर, उनके सेक्रेटरी ने बात किया और आपको भारत सरकार का मंत्री बनाया जा रहा है, आप पांच पास वेस्टर्न कोर्ट से ले लें और कल आपको ओथ लेना है।
तो मेरे वालिद ज़िंदा थे, वो साथ में गए, मेरी धर्मपत्नी गई और मैंने उस दिन अपनी माँ को मिस किया कि वो नहीं थी और बड़ा मुझे दर्द हुआ क्योंकि जब अंठानवे में मैं चुनाव लड़ा था तो वो हयात से थी और उन्होंने कहा था, उसके बाद कहा कि मेरा बेटा इस बार हार गया, अगली बार जीतेगा, लेकिन मैं नहीं रहूँगी। बीमार थी, मतलब उनको हार्ट की प्रॉब्लम थी, तो उनको याद किया, गए, ओथ लिया। उमा भारती जी क्योंकि मुझसे बहुत प्यार करती थी, तो वो सब लोगों ने बहुत बधाई दी और पूरी पार्टी ने बधाई दी। फिर मैं काम करता रहा। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पहले मुझे फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री मिनिस्टर बनाया, फिर youth youth affair sports minister बनाया, फिर एचआरडी मिनिस्टर बनाया, फिर कोल का ज़िम्मा दिया, इंडिपेंडेंट चार्ज, वहाँ मैंने काफ़ी काम किया।
काफ़ी कई पोर्टफोलियोज रहे आपके साथ।
बाद में उन्होंने एक बैग एक दिन मैं एक टीवी डिबेट से लौट रहा था तो प्रमोद जी का फ़ोन आया। उनको पता लग गया था कि मैं, उन्होंने कहा गाड़ी में कौन है, मैंने कहा अकेले हूँ। बोले तुम्हें कलाम पाक की कसम। मैंने कहा क्या बात, जो मैं कह रहा हूँ वो किसी को मत बताना। मुझे अभी अभी अटल जी के यहाँ पता लगा कि तुम भारत के इतिहास में सबसे कम उम्र के कैबिनेट मिनिस्टर बनने जा रहे हो। अब मैंने, अब मैं तो कोल मिनिस्ट्री में था, इंडिपेंडेंट चार्ज था, बड़ा मंत्रालय था, और उससे पहले मैं किसको कहूँ ना कहूँ समझ में नहीं आता था। और बात क्योंकि एम ओ एस होना और फिर कैबिनेट मिनिस्टर होना, तो उस वक्त मैं, उन्होंने कहा रेनू को भी मत बताना। तो मैं घर में गया तो मैं पूछा और रेनू क्या हाल है, तो बोले अरे क्या बात है, कभी आप ऐसे बात नहीं करते, और नींद भी ना आए क्योंकि कैबिनेट, हाँ वो टोन एकदम अलग थी।
एक दूसरे की टोन में आपने
फिर उनको भी नहीं बताया। फिर दूसरे दिन नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की मीटिंग थी, थोड़ा टीवी पे आने लगा कि न्यू सिविल एविएशन मिनिस्टर, मतलब मिनिस्टर कैबिनेट में बनेंगे। फिर मैं वहाँ अटल जी के पास गया तो मुझे लगा कि अगर कैबिनेट बनाएंगे तो कोई और छोटा सा विभाग दे देंगे मुझे। तो मैं कोल में बहुत अच्छा काम कर रहा था, तो मैंने वहाँ अटल जी के पास गया, मैंने कहा साहब बहुत बहुत शुक्रिया आप। तो बोले किस बात का? मैंने सोचा कि पता नहीं, मैंने कहा नहीं सर आप इतना प्यार करते हैं। तो बोले ये कौन नई बात है, वो तो हम करते ही हैं। <laughs>
अच्छा, मतलब आप उस लिहाज से कह रहे थे कि आपको कैबिनेट का मिला है और वो
हाँ, लेकिन मैं, मुझे लगा कहीं खबर गलत हो गई। प्रमोद जी ने, हाँ, तो मैं एकदम चौंका।
हाँ, अटल जी की मुद्रा नहीं आपको थोड़ा सा।
मैंने कहा नहीं, नहीं, मैंने बात बदल दी। मैंने कहा सर आप मेरा इतना ध्यान प्यार करते हैं। तो बोले वो तो हम करते ही हैं, ये कौन नई बात है। तो मैं उधर आ गया। फिर उसके बाद से फ़ोन आने लगा, टीवी पे हेडलाइन चलने लगा, Country get new civil aviation minister Shahnawaz Hussain.
जबकि आपको इन्फॉर्म करी नहीं।
और मुझे ये नहीं पता था कि मुझे सिविल एविएशन देंगे।
हम्म
तो अटल जी ने मुझे पहले फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री दिया, जहाँ बच्चों के दूध दूध का काम होता है, छोटा सामान के।
हम्म
थोड़ा बड़ा हुआ तो उन्होंने मुझे कहा कि अब बच्चे से बड़े हो, पढ़ो लिखो।
हम्म
एचआरडी का एमओएस बनाया। उसके बाद थोड़ा पढ़ने लिखने लगा तो एचआरडी के बाद नहीं, उन्होंने पहले मुझे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बनाया, खेलने कूदने वाला। फिर उसके बाद पढ़ने लिखने वाला एचआरडी बनाया। थोड़ा पढ़ लिख लिया तो कहा ज़मीन के नीचे जाओ, कोयला निकालो, तो कोयला मंत्री बन गया। और जब ज़मीन के नीचे था तो सीधे आसमान पे सिविल एविएशन मिनिस्टर बनाया। जब ज़्यादा उड़ लिया तो कहा आओ ज़मीन पे, कपड़ा गरीबों के लिए बुनकर के लिए काम करो, तो मैं ये टेक्सटाइल मिनिस्टर बनाया। और फिर 2004 में हम लोग चुनाव वो सब लोग हार गए थे।
हाँ।
तो मैं उस वक्त भी ऐसा हुआ, जब मुझे कोल मिनिस्टर भी अटल जी ने बनाया था तो सुबह सुबह मैं एक बनवासी मेले में जा रहा था, आडवाणी जी उसका उद्घाटन कर रहे थे तो आडवाणी जी से मिलना था तो वहीं जा रहा था। तो एक बार मैं गाड़ी से उतरा तो मेरे मोबाइल पर फ़ोन आया, सर प्रधानमंत्री बात करेंगे। तो मैंने सोचा ये सुबह सुबह क्या बात है, प्रधानमंत्री का जब फ़ोन आता है ना तो ये 2000 की बात है, जब कोल के लिए उन्होंने फ़ोन तो उन्होंने कहा अरे कहाँ सुबह सुबह आप निकल जाते हैं, आपको कोयला मंत्री बना दिया, जाइए।
और कब की बात है? अच्छा।
<laughs> कुछ मजाक किया जो मैं बोल नहीं सकता। तो उन्होंने आ, कैब, आपको कैबिनेट बना,
ऐसा क्या मजा।
कैबिनेट मंत्री बना दिया है। अच्छे मूड में थे क्योंकि वो वो मंत्रालय खाली था, उन्होंने एमओएस से मुझे एचआरडी से कोयला मंत्री बना दिया।
हम्म।
और फिर मैं आऊँ तो देखूँ कोई ओथ उथ तो नहीं है। फिर एक वरिष्ठ पत्रकार का फ़ोन आया कि यार शाहनवाज तुम तो बड़े मंत्री बन गए। मैंने कहा अभी तक पता नहीं लगा। बोले नहीं मुझे पता लगा। तो मुझे कोल का बड़ा मंत्रालय दिया उन्होंने, फिर वो सिविल एविएशन का दिया। तो मैं काम करता रहा। देखिए मेरी पार्टी ने मुझे बहुत भरोसा किया है, जितना मुझे दिया है, जितना मेरे पर भरोसा किया है, शायद किसी पे किया होगा। इतना कम उम्र में बहुत भरोसा किया। तो यही मेरे पार्टी का कर्म है कि मैं बहुत ईमानदारी से पार्टी में काम करता हूँ। अटल जी का बहुत स्नेह, प्यार, आशीर्वाद रहा, आडवाणी जी का, पूरी पार्टी नेतृत्व का। हम लोग जब युवा मोर्चा में थे तो नरेंद्र मोदी जी प्रभारी थे, वो भी बड़ा मानते थे। एक बार मैंने पार्लियामेंट में जब मेडन स्पीच की थी तब भी नरेंद्र भाई ने वो स्पीच देखी और एक हिंदू में आया था, ये टोकन Muslim लीडर डिलीवर्ड। तो नरेंद्र भाई ने कहा कि वो आपने देखा, वो आप पे लिखा है। तो उन्होंने कहा ये देखो कितना अच्छा लिखा है, खूब काम करते रहो। तो हम लोग काफ़ी पार्टी में लोग बच्चे की तरह प्यार करते थे और मैं भी कई बार हठ नखरे बच्चे की तरह करता था। कई बार बचपने में गलतियां भी होती थी, लेकिन मैं एकदम पार्टी ने जितना मुझे प्यार किया उतना शायद ही किसी के नसीब में होगा।
तो दो उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 2004 तक पाँच साल में आपके पास कई पोर्टफोलियोज रहे। एक तरह से प्रमोशन भी कह सकते हैं क्योंकि आप सिविल एविएशन कैबिनेट का बर्थ मिला आपको। तो ये बार बार पोर्टफोलियो बदलने की वजह क्या थी और दूसरा आपके ऊपर इतनी मेहरबानी किसकी थी?
नहीं देखिए, बार बार पोर्टफोलियो बदल नहीं रहा था, मंत्रालय तरक्की हो रही थी। फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में तो मेरे मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी थे और मैं तो नया दिल्ली में ही रहता था, जाके चुनाव लड़के आ गया। जब मैं एमपी मिनिस्टर बना तब मुझे बिहार के बड़े नेता अपने पार्टी के अलावा जो एलाइज थे, Nitish Kumar जी से भी परिचय मेरा भारत सरकार के मंत्री के तौर पे हुआ, क्योंकि पहले तो न वो मेरी सभा में प्रचार करने आए, न शरद यादव जी आए, जो लोग जदयू के भी नेता थे। हमारे यहाँ तो सिर्फ प्रमोद महाजन आए एक नेता।
तो ऐसी ये वजह क्या थी कि आपको?
और नहीं, वो सीट बहुत डिफ़िकल्ट सीट थी, तो मेरा मेरी पार्टी ने मुझे तो तभी मौका दिया। और जब मैं जीत गया तो Nitish Kumar जी बिहार के मुख्यमंत्री बने, जो थोड़े दिन के लिए बने थे, तो मेरा मंत्रालय नीतीश जी के मंत्रालय में मर्ज हो गया, लेकिन वो मुख्यमंत्री बन गया। उसके बाद फिर थोड़े दिन के बाद मुझे पार्टी ने दूसरे मंत्रालय में दिया। तो कहा वो मंत्रालय कभी कोई इसलिए नहीं बज, मेरा अनुभव करा रहे थे, यानी छः मंत्रालय में ले गए, हर बार तरक्की दी उन्होंने।
जी, उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 का आप मंत्री रहे, उससे पहले की एक तारीख में आते हैं। तारीख आज ही का दिन 12 दिसंबर, साल था उन्नीस सौ चौरानवे। उसकी अब मुबारकबाद मैं पहले दे चुका हूँ तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उससे पहले हम आते हैं। एक किस्सा चलता है कि आपने रेणु जी को लिख कर एक कार्ड दिया था जिस पर लिखा था will you marry me. क्या कहानी थी वो?
नहीं देखिए, रेणु जी की मेरी मुलाकात छियासी सतासी में ही हो गई बस में। वो बस में मैं बैठा था, मैं पूसा जा रहा था, तो वो आई तो बड़ा सा बस्ता लिए, तो एलेवेंथ में थी शायद वो, टेंथ एलेवेंथ, तो उनको सीट नहीं मिली। मैं बिहार का आदमी हूँ, तो मैंने जल्दी से सीट दिया, कोई लड़की खड़ी हो और वो ना, फिर रोज़ लेट आने लगी, रोज़ सीट देने लगा, ऐसा बैठेंगे, अभी तक मेरे साथ बैठी हुई हैं। तो हम सात आठ साल तक हमारी, पहले एक दिन उनके बर्थडे पे मैंने उनको ऐसे एक कलम दे दिया और एक कार्ड दे दिया हैप्पी बर्थडे लिखकर। फिर उसके बाद ख़त किताबत चलती रही, पुराने <laughs> दौर की बात है, कभी शादी वादी का सोचा नहीं। बाद में एक बार जब वो आई मेरे जन्मदिन पे तो उन्होंने कहा आपको क्या चाहिए, हमने कहा आप चाहिए, तो फिर हम लोगों ने शादी कर ली। और अभी माशाल्लाह मेरे दो बच्चे हैं, एक ने मास्टर कर लिया और अब अपना कुछ काम शुरू कर रहा है, दूसरा बेटा जो है वो अभी
तो आ, ये मुश्किल नहीं रही क्योंकि इंटरफेयर इंटरफेथ मैरिज थी। आ, एक होता है हमारे ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी में थोड़ा सा प्रोटेस्ट होता है, भले ही लड़की की तरफ से हो, लड़के के परिवार वालों की तरफ से हो या लड़के के परिवार वालों की तरफ से हो, तो उस तरह की चीज़ें आपको
नहीं, वो इंटरफेरेंस तो बहुत था ना, मेरे घर के लोग मानने को तैयार थे ना रेणु जी के घर के लोग मानने को तैयार थे। और मेरे घर के लोग तो थोड़ा, मैं पॉलिटिक्स में भी आ गया था, युवा मोर्चा में था, मैंने उमा जी को बताया, आडवाणी जी को बताया, उमा जी ने आडवाणी जी को बताया तो कि शाहनवाज एक लड़की से मोहब्बत करता है और उसका नाम रेणु है। तो हमने कहा हम तो शादी करना चाहते हैं, तो धूमधाम से तो कुछ हुई नहीं। लेकिन जब मेरा पहला बेटा अरबाज हुआ तो उमा जी ने अपने घर पे दावत रखी, उसमें बीजेपी के सारे बड़े नेता आए और शादी में हमने फंक्शन ही नहीं किया था।
शादी में नहीं आए। अच्छा।
वो बीजेपी के नेता ये शादी ब्याह पर्सनल चीज़ों इसमें बहुत दखल देने की बात नहीं थी, उनको पता था कि मोहब्बत है तो लव है, तो हम लोगों ने शादी कर ली।
हम्म।
और मेरी तो फादर इन लॉ और मदर इन लॉ तो बहुत साल नहीं आए, और मदर इन लॉ तो बहुत साल बाद आई और एक्सेप्ट किया।
एक्सेप्ट किया।
आज तो बहुत प्यार करती हैं, कोई चीज़ तो कोई दिक्कत नहीं हुई। देखिए, इश्क और मोहब्बत में दिल से किया गया इश्क कामयाब होता है।
आप कह रहे हैं कि बीजेपी नेता लव इश्क मोहब्बत में दखल नहीं देते हैं। आप, आप शुक्र है कि आपने नाइन्टीज़ में शादी की। आज अगर आप यूपी में होते और आपका नाम शाहनवाज और लड़की का नाम रेणु होता तो मेरे ख्याल से बहुत दिक्कत आती। हो सकता है आपको एक चक्कर जेल का भी लगाना पड़ता। लव जिहाद का एक कानून आया है, इसके खिलाफ क्यों नहीं बोलते हैं? अब आप अभी ये बात भी कह रहे हैं कि लव मोहब्बत में दखल नहीं होना चाहिए, जबकि ये दखल हम खबरों में लगातार देख रहे हैं।
नहीं नहीं, कोई देखिए, कभी भी हमारी पार्टी जो है वो मोहब्बत के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन साजिशन मोहब्बत कोई करे उसके ख़िलाफ़ है बस। और इश्क पर कभी किसी का ज़ोर चला है क्या? तो बहुत सी शादियां होती हैं, इस पर मैं ज़्यादा बोलता नहीं हूँ। मैं मानता हूँ कि मैंने लव किया और मेरा माशाल्लाह वो शादी बरकरार है। अब मेरे बच्चे बड़े हो गए, मैं इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करना चाहता।
चलिए आगे बढ़ते हैं। मोदी जी को आप तब से जानते हैं जब वो सीएम भी नहीं थे, तब से उनकी बातचीत आपकी होती रही होगी। उसके बाद वो सीएम बनते हैं और एक फिर दौर आता है वो पीएम बनते हैं, अभी जब पीएम है। इन तीनों दौर को आप किस तरह से शुरुआत आप
देखिए, नरेंद्र मोदी जी में कोई बदलाव नहीं हुआ है। वो जब पार्टी के राष्ट्रीय मंत्री थे तब भी उनका रुतबा बहुत बड़ा था पार्टी में। और एक बात थी कि वो युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं को दोस्तों की तरह ट्रीट करते थे और हम लोगों ने उनसे बहुत कुछ सीखा। नरेंद्र भाई जी का बोलना, उनका चलना, <laughs> उनका स्टाइल, वो ऐसे ही थे। वो
अच्छा, जो बाकी युवा नेता थे उनमें मोदी जी की कैसी, नरेंद्र मोदी की कैसी छवि थी?
नहीं, मोदी जी के, मोदी जी की तो जब वो आए थे, राष्ट्रीय मंत्री बने, फिर राष्ट्रीय महामंत्री बने, वो तो आदर्श शुरू से थे।
वो दिख रहा था, दूर से दिख रहा था कि ये बहुत आगे जाएंगे। फिर वो मुख्यमंत्री बने। हम लोगों ने मिस किया कि यहाँ तो वो इतनी सादगी से रहते थे कि छोटे छोटे युवा मोर्चा के कार्यकर्ता के साथ बंगाली मार्केट चले गए, वहाँ चले गए, बातचीत किया, बहुत इजी थे, बिना टाइम लिए ढकढका के, बिना ढकढकाए उनके रूम में जा सकते थे। आज भी वो वैसे, वो आज भी प्रधानमंत्री अपने को नहीं, प्रधान सेवक और कार्यकर्ताओं के लिए वही नरेंद्र भाई हैं। हम लोग का सौभाग्य है कि हम लोगों को एक ऐसा नेता मिला जो देश दुनिया जिसको बड़ा नेता मानती।
चलिए आगे बढ़ते हैं। 2004 का इलेक्शन आप किशनगंज से हार जाते हैं, उसके बाद बीजेपी कभी उस सीट पर जीत भी नहीं पाई। पहली और आखिरी बार शाहनवाज हुसैन ने उस सीट को बीजेपी के लिए निकाल पाए थे। 2006 में बाई इलेक्शन होता है, भागलपुर सीट पर आपको चुनाव लड़ने के लिए टिकट मिलता है और आप 2006 के बाद 2014 तक सांसद रहते हैं। लेकिन 2014 के बाद आप 2014 में इलेक्शन हार गए थे, लेकिन उसके बाद जो मोदी शाह वाली बीजेपी है उसमें कहीं आप पीछे छूट जाते हैं।
नहीं, मैं पीछे कहाँ हूँ? ये कश्मीर के अंदर मेरी पार्टी ने, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा जी ने मुझे वैली का इंचार्ज बना के भेजा है। मैं जो काम मिलता है ईमानदारी से करता हूँ। मैं पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ, कितने साल से, कितने लोगों को मिल, मौका मिलता है, तेरह पंद्रह करोड़ हमारे वर्कर हैं, उसमें से आ, कौन दिखता है? मैं दिखता हूँ पार्टी की तरफ से, मेरे और प्रवक्ता दिखते हैं। मुझे सेंट्रल इलेक्शन कमेटी का मेंबर 2005 से बना के रखा, पंद्रह साल हो गए, जो high power decision making committee, जो एमएलए, एमपी, राज्यसभा, लोकसभा, एमएलसी का टिकट तय कहाँ होता है, उसमें मैं भी, मेरा भी साइन होता है नहीं होता है? मुझे भी सौभाग्य मिला है कि नहीं, नरेंद्र भाई के साथ, नड्डा जी के साथ, अपने राजनाथ जी के साथ, गडकरी जी के साथ, इन सब के साथ बैठने का मौका मुझे पार्टी ने दिया, डिसीजन मेकिंग में दिया। ठीक है, 2014 में मैं 8000 वोट से बस हार गया था, लेस देन वन परसेंट वोट से। और उसके बाद जब 19 में, क्योंकि मैं लोकसभा में लगातार तीन लोकसभा, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं, एक पहला बीजेपी का मुस्लिम कार्यकर्ता है जो लगातार तीन बार जीत कर आया हूँ, लड़ कर आया हूँ, जहाँ सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी किशनगंज में रहती है, वहाँ से भी जीता हूँ। जहाँ हिंदू मुस्लिम दंगे हुए थे भागलपुर में, उस जगह भारतीय जनता पार्टी ने जहाँ पंद्रह फीसदी मुस्लिम है, पचासी फीसदी हिंदू है, ये भारतीय जनता पार्टी का जिगर था कि उन्होंने मुझे, सुशील मोदी जी जब डिप्टी सीएम बने, उनकी सीट खाली हुई तो मुझे उम्मीदवार बनाया बाई इलेक्शन में, मैं वहाँ से जीत कर आया। जहाँ हिंदू मुस्लिम के बीच में नफ़रत थी, मैंने मोहब्बत का फूल खिला के दिखाया। मेरे ज़िंदगी का मकसद कोई मंत्री बनना या कुछ और बनना नहीं है, मेरे ज़िंदगी का मेरा मोटो ही अलग है। लोग जानते नहीं हैं मुझे, जो नहीं जानते हैं वो नहीं समझते हैं इन चीज़ों को। मैं, मेरे ज़िंदगी का मकसद है कि मुसलमान और हिंदू के बीच में कोई गैप नहीं हो। कभी इस्लाम का मानने वालों का कभी हिंदू धर्म के लोगों से कोई झगड़ा ही नहीं रहा, बिना बात का झगड़ा लोग शुरू कर देते हैं। आज भी दुनिया की second largest Muslim population of the world Hindustan में है और मुझे फ़ख्र है। अल्लामा इकबाल ने कहा था सारे जहाँ से अच्छा हिंदू से था हमारा। ये मैं हिंद जिस मुल्क में पैदा हुआ हूँ वहाँ पर सबको बराबरी, इसलिए मैं बराबर 2000 में पार्लियामेंट के फ्लोर पर कहा था कि भारत के मुसलमानों के लिए भारत से अच्छा देश और हिंदू से अच्छा दोस्त नहीं हो सकता। आज मैं कहता हूँ Lallantop पर, भारत के मुसलमानों के लिए भारत से अच्छा देश, हिंदू से अच्छा दोस्त, भारत से अच्छा संविधान और नरेंद्र मोदी से अच्छा नेता नहीं मिल सकता, जो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के रास्ते पर चलते हैं। आज मैं कश्मीर की वादियों में घूमता हूँ तो बहुत उन इलाकों में गया हूँ जहाँ कोई नहीं गया होगा। उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती मुख्यमंत्री रहते हुए नहीं गए होंगे। मैं गया चौकी बल, मैं गया उड़ी के अंदर ऊपर गया पाकिस्तान के बॉर्डर पर, मैं गया सीताहरन एकदम पहाड़ पे, मैं गया हिजबुल का कमांडर है आमिर खान, नंबर टू है सैयद सलाउद्दीन के बाद, उसके घर में गया। भारी सुरक्षा के बीच में मैंने दम भर के कहा कि मैं यहाँ आया हूँ और निडर होकर आया हूँ, मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ। मुझे मेरा यकीन है कि मौत बरहक है, जिस दिन आनी है आनी है, लेकिन पार्टी ने काम दिया और मेरी पार्टी ने कहा कि जहाँ आपको लगे थोड़ा सा सुरक्षा का ध्यान रख के जाइएगा। लेकिन फिर भी मैं पूरे जम्मू कश्मीर में घूम रहा हूँ और मैंने देखा वहाँ के लोगों से बातचीत की। लोग कहते हैं साहब जब दुख था तो कौन काम आया, पाँच किलो अनाज, एक किलो दाल, अकाउंट में पैसा, इलाज की पूरी गारंटी, आयुष्मान भारत यहाँ।
हम उस उस पर आएंगे हम।
ये जब मैं पूछता हूँ तो लोगों को लगता है कि कितना प्यार करते हैं। तो मैं ये मानता हूँ कि इस मुल्क में अगर मैं पैदा हुआ होता सीरिया में, ईरान में, इराक में, पाकिस्तान में, किस तरह का मुल्क मिलता। मैं तो खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा तूने हिंदुस्तान में पैदा किया, जहाँ के लोग दुनिया के सबसे अच्छे लोग हैं। दो बड़ी कम्युनिटी हिंदू और मुसलमान मिलकर जितना यहाँ रहती हैं, अगर जितने हिंदू हैं उतने क्रिश्चियन या यहूदी होते तो क्या होता यहाँ। यहाँ तो जितना मिलकर दोनों समाज के लोग रहते हैं। मेरे ज़िंदगी का मकसद है, मोटो है, मुझे क्या नहीं मिला, मेरी पार्टी ने क्या नहीं दिया। छः बार लोकसभा का टिकट दिया, छः मंत्रालय दिया, 2005 से केंद्रीय चुनाव समिति का सदस्य बनाया, टीवी पर अखबार में पार्टी का चेहरा बनाया। अगर बोला मैं बीजे शान मैं बोलूं तो बयान क्या चलता है, बीजेपी ने कहा, बीजेपी मतलब शाहनवाज ने कहा, प्रवक्ता ने कहा। तो हमारी पार्टी इससे बढ़कर मुझे क्या दे सकती है।
देखिए, हम पॉलिटिक्स में थोड़ा रिलेटिवली देखते हैं। बत्तीस साल की उम्र में आप कैबिनेट मिनिस्टर बन गए थे, अभी भी आपके नाम रिकॉर्ड है, बच्चे जीके की किताबों में पढ़ते हैं। जो वाजपेयी जी और आडवाणी जी के दौर में या उमा भारती जी के दौर में जो आपको ओहदा मिला था, जो तवज्जो मिली थी पार्टी में, वो मोदी शाह वाले बीजेपी में आपको वो आप भले ही ना माने लेकिन वो नहीं दिखता है, क्योंकि 2014 में आप चुनाव हारे, चुनाव कई और भी बीजेपी के बड़े नेता हारे, स्मृति ईरानी जी हारी, अरुण जेटली जी हारे, लेकिन उनको राज्यसभा लाया गया, मंत्री पद मिला।
मैंने ये बदल लिया है कान को बचाने के लिए जी।
आप सवाल से भी बच रहे हैं लग रहा है।
नहीं, नहीं, ये क्या है ना, ठंड लग रही है और तो
आप उसका उसका जाब्ता आप पहले कर लीजिए, पर सवाल तो है अभी आएगा।
जी।
तो आ, 2014 में मतलब आ, आप कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास वाले एक तरह से प्रतीक के रूप पर या उस कड़ी में आप मोदी के अभियान में आप योगदान योगदान कर सकते थे, लेकिन 2014 में आप चुनाव हार गए। उसके बाद आपको सिर्फ एक चुनाव समिति के सदस्य रहे, बाकी कोई बड़ा पोर्ट प्रवक्ता रहे।
प्रवक्ता रहे, स्टार कंपेनर रहे पूरे देश में, कहीं भी जाए तो।
पर जब कैबिनेट बर्थ की बात या मिनिस्टर मिनिस्ट्री की बात आती है तो वो नकवी साहब को मिली, नजमा हेपतुल्ला जी को मिली, आप कहीं पीछे छूट गए। 2019 में आपकी जो सीट भागलपुर थी वो भी जेडीयू को मिल गई। जब प्रभारी वहाँ के भूपेंद्र यादव जी पहुँचे तो चीज़ें आपके लिए मुझे लग रहा है और मुश्किल हो गई। ये आपकी अदावत क्या है भूपेंद्र यादव जी से?
नहीं, भूपेंद्र जी हमारे छोटे भाई हैं, मैं उनसे उम्र में बड़ा हूँ और कोई अदावत नहीं है। भूपेंद्र जी से मेरी क्या अदावत होगी। मैं, वो मेरे बिहार के प्रभारी हैं और पार्टी डिसिप्लिन के तहत हम सब जो प्रभारी होता है उसका आदर करते हैं, तो उनका भी आदर हम करते हैं। और जो सीट का निर्णय था वो अकेले भूपेंद्र यादव जी थोड़ी करते हैं, वो तो सब लोग मिलकर करते हैं। तो जो आ, सीट थी मेरी वो, वो मैं लेस देन वन परसेंट वोट से हारा था, तो मुझे नहीं लगता था कि मैं यहाँ चुनाव नहीं लड़ूंगा, क्योंकि आठ ही हज़ार वोट से, तो मैं पूरी तैयारी कर रहा था। और जब पता लगा, मैं तो मीटिंग में ही था, पता लगा ये सीट नहीं आई, तो मैंने एक ज़िम्मेदार कार्यकर्ता की तरफ व्यवहार किया और वो सीट जेडीयू को गई और जेडीयू के उम्मीदवार वहाँ लड़े हमारे, और मैंने ईमानदारी से पार्टी का काम किया। तो पार्टी ने मुझे इतना दिया है साहब कि इतना
नहीं आप, लेकिन 2014 के बाद से चीज़ें आपके लिए वो नहीं रही है, ये तो हम सब मानते हैं, हम देखते हैं क्योंकि हम भी पॉलिटिक्स फॉलो करते हैं।
तो क्या बीजे बीजेपी में जो
2019 में आपकी सीट भी बदल दी, तो तब आपको नहीं लगा कि अब जो है बीजेपी में हमें वो कदर नहीं हो रही है?
नहीं, देखिए मैं नहीं लड़ा, मैं लगातार छः लोकसभा लड़ा था, नहीं लड़ा उसका दुख तो हुआ मुझे, मतलब मुझे, क्योंकि वहाँ लोग रो रो कर फ़ोन कर रहे थे और मैं हारा, मैं तो आठ ही हज़ार वोट से हारा था और पाँच साल वहीं लगा था। तो लेकिन गठबंधन की राजनीति है, कई सीटिंग एमपी भी, पांच सीटिंग सीट भी हमने जेडीयू के लिए छोड़ी, तो हमने छोड़ी, ठीक है। उस वक्त थोड़ा हमें अचानक चीज़ें जो होती हैं तो थोड़ा दो चार दिन थोड़ा सा दुख ज़रूर हुआ। मैं कैसे कहूँ, मैं झूठ तो बोलता नहीं हूँ, मैं हाजी भी हूँ,
एक किस्सा चलता है, आ, मुझे नहीं पता, आप ही बता सकते हैं कितना सही है कितना झूठ है। जब मोदी जी, नरेंद्र मोदी गुजरात के सीएम थे, उस वक्त आप सिविल एविएशन मिनिस्टर थे, गुजरात में एक मुलाकात होनी थी आपकी, आठ बजे का वक्त तय हुआ था सुबह का, लेकिन आप टाइम पर नहीं पहुंचे, ग्यारह बारह बजे पहुंचे। उस बात को लेकर मोदी जी ने वो बात दिल पर ले ली और फिर आपकी जो है जब वो पीएम बने तब भी वो जो एक तरह से जो नाराजगी थी वो बरकरार रही और आप
ऐसा नहीं। देखिए मंत्री रहते भी, देखिए मंत्री रहते भी कोई भी मंत्री मुख्यमंत्री के यहाँ जाएगा वो टाइम पे जाएगा, और नरेंद्र भाई के पास मैं लेट जाऊंगा ये सवाल ही नहीं उठता। ये पूरी तरह गलत किस्सा है, जिसने आपको सुनाया है गलत किया है। और मैं तो नरेंद्र भाई से कभी भी गया तो कार्यकर्ता के नाते बात करते। अभी भी मैं बीमार हुआ कोविड में तो सबसे पहले उनका फ़ोन आया, इतना प्यार से मुझे समझाया, ध्यान रखना, बीपी तो नहीं है, शुगर तो नहीं है, ये करना, ये तो गार्जियन की तरह प्यार करते हैं। कौन, बहुत से नेता हैं, कैलाश विजयवर्गीय महामंत्री हैं न, सांसद हैं क्या, विधायक हैं क्या, मंत्री पद छोड़कर आज पार्टी का काम कर रहे हैं। हमारे यहाँ बहुत से लोग हैं जो सांसद और मंत्री नहीं, लेकिन क्या वो पार्टी में उनकी हैसियत कम है क्या? तो पार्टी में हम काम करते हैं, गर्व से करते हैं, फख्र से करते हैं, दिल से करते हैं। मेरी पार्टी जीवन भर कुछ मन नहीं दे तब भी मैं उफ नहीं करूँगा, ये ही मेरी पार्टी है। मैं कोई दल बदलू आदमी हूँ जो कोई पार्टी अगर आज मुझे कोई जितना मुझे दिया है, जीवन भर पार्टी में काम करूं तब भी मैं पार्टी का कर्ज नहीं उतार सकता हूं। कौन जानता था मुझे, पहचान किसने दी मुझे? मैं जब 2000 यूपीए की गवर्नमेंट थी तो बहुत लोगों ने कोशिश की मेरे पर, मैंने कहा नहीं साहब, मेरा नाम शाहनवाज है, मैं दगाबाज नहीं बन सकता। मैं अपनी पार्टी में काम करता हूँ और पार्टी में ईमानदारी से काम करता रहूँगा। तो आज मैं पार्टी में काम करता हूँ, पार्टी में से बहुत प्यार मोहब्बत मिलता है।
बट वो बात ठीक है, लेकिन आप भले ही ना माने, लेकिन कुछ तो रंजोगम है मोदी शाह वाली बीजेपी के दौर में उन नेताओं को लेकर।
कुछ नहीं है, कोई रंजो गम नहीं है, आप लोगों को भ्रम है। मैं वज़ीर आज़म साहब के पास जाता हूँ तो मैं कभी फ़ोटो को ट्वीट नहीं करता। लोग नाम, लोग कहेंगे मोदी जी मिले ये हुआ, मैं नहीं कहता। एक बार ब्रजेश मिश्रा जी ने, जब मैं पी अटल जी पीएम थे, तो मुझे कहा कि जब कोई बड़ा व्यक्ति आपसे प्यार करे तो उसकी चर्चा कम कीजिए, तभी, क्योंकि मैं अटल जी मुझे बहुत प्यार करते थे, तभी से मैं अमित शाह जी के पास जाता हूँ, घंटों बैठाते हैं मुझे, बहुत प्यार से बात करते हैं, छोटा भाई मानते हैं। मैं मोदी जी के पास जाता हूँ तो वो बहुत स्नेह देते हैं मुझे। अब ठीक है, लोग जो जाने वो जाने, जो भ्रम में रहना है रहे, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। मैं तो पार्टी में काम कर रहा हूँ और पार्टी में काम करता रहूँगा, ईमानदारी से काम करता हूँ।